जय हिंद बच्चों, आज हम आप सबको करवाने जा रहे हैं UP Lekhpal के प्रीवियस ईयर के मैथ्स के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन ये है, देखते हैं क्या है। 270 किलोमीटर की दूरी को एक व्यक्ति आंशिक रूप से बस द्वारा और आंशिक रूप से कार द्वारा तय करता है। मतलब कि टोटल डिस्टेंस तो इसमें दे दिया है, इधर तक हम लोग पढ़ते हैं कि इसका मतलब क्या है। मतलब टोटल डिस्टेंस तो इस क्वेश्चन में इधर तक दिया है, जिस उस आदमी ने ट्रैवल किया वो था 270 किलोमीटर, ठीक है। अब 270 किलोमीटर को वो कुछ बस से चलता है और कुछ कार से चलता है, ठीक है, यही बताया है पहले इतने में। आगे क्या कह रहा है, उसने एक बटा तीन भाग की दूरी बस से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की तय की। मतलब कि बस की स्पीड कितनी है, 30 किलोमीटर पर आवर, और बस से उसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, bus distance equal to one third, मतलब वन थर्ड टोटल डिस्टेंस कितना था, one bus distance equal to one third, one third into two seventy यानी कि 90 किलोमीटर। तो बस से उस आदमी ने कितना किलोमीटर चला, 90 किलोमीटर चला है, ठीक है। बस से की गई दूरी एक तिहाई थी टोटल दूरी का, मतलब 270 का एक तिहाई 90 किलोमीटर, ठीक है। और बस की स्पीड है 30 किलोमीटर। आगे क्या पूछ रहा है, तय की गई यदि कार की गति <laughs> घंटे की गति से तय की गई यदि कार की गति 45 किलोमीटर पर आवर थी। अब यहाँ पे दो चीज है, कार के बारे में बता दिया गया है, कार स्पीड 45 किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पे क्या किया गया है कि कार की स्पीड 45 किलोमीटर पर आवर थी, तो पूरी दूरी कितने समय में दी गई, मतलब पूरी दूरी कितने टाइम में, मतलब टोटल टाइम पूछ रहा है हमसे। क्या पूछ रहा है, टोटल टाइम पूछ रहा है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, टोटल टाइम। अब यहाँ पे हम लोग बस, बस से कितना टाइम लगा, बस टाइम टेकन, इसका फॉर्मूला क्या होता है, speed equal to distance upon time, और टाइम पता करना होता है तो time equal to distance upon speed. यहाँ की बस से कितना टाइम लगा, यानी कि स्पीड, अ, डिस्टेंस कितना था 90 और स्पीड थी 30, थ्री वन या three, three hour. Bus time taken 3 घंटे लगे बस से, ठीक है। अब कार की स्पीड 45 किलोमीटर थी, मतलब स्पीड दी गई है कार की 45, और अब डिस्टेंस कितना बचा, डिस्टेंस ट्रेवल बाय कार, यानी कि 270 तो था ही, उसमें से 90 माइनस कर लेंगे जो बस का था, यानी कि 180 किलोमीटर कार से ट्रैवल की गई है, ठीक है। अब क्या पूछेंगे, टाइम कितना लगा कार से चलने में, तो सेम है, Time taken by car, ठीक है। तो क्या होगा, वही फॉर्मूला होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी कि 180 अपॉन कितनी स्पीड थी कार की, 45 किलोमीटर, 45, 45 फोर जा 180 होता है। तो time taken by car 4 hour. अब ये क्या पूछ रहा है कि कितने समय में यात्रा पूरी की गई, मतलब कितने समय में, और वो उसने कार और बस से दोनों ट्रेवल किया था, टाइम बस से, तो क्या कहेंगे, bus plus car time equal to total time, यानी कि क्या करेंगे, यानी कि यहाँ बस से कितना था, 3 प्लस 4, यानी कि टोटल 7 आवर्स हमारा आंसर है। अगले क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 2 में देख लीजिए एक फिगर आई है। फिगर कैसे होती है कि जिसमें एक सर्किल दिया गया है और सर्किल के अंदर संतरा, सेब, केला और चेरी दे दिया है और कुछ डिग्रीज दे दी हैं। संतरा 140 डिग्री, सेब 90 डिग्री, केला 70 डिग्री और चेरी की कोई डिग्री नहीं दी गई है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और इस पे 3 से 4 क्वेश्चंस नॉर्मली पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि चेरी को दर्शाने वाला केंद्र का कोण कितना है। सबसे पहले जान लीजिए कि एक सर्किल में, एक सर्किल में टोटल 360 डिग्री होते हैं, ये आप जान लीजिए। ठीक है, तो चेरी को दर्शाने वाला केंद्र का कोण पूछ रहा है, तो चेरी का कोण बराबर संतरा प्लस सेब प्लस केला के कोण। ठीक है, पहले चेरी का कोण बराबर, अ, 360 डिग्री माइनस संतरा प्लस सेब प्लस केला का कोण। 360 इसलिए क्योंकि एक सर्किल का कोण 360 डिग्री होता है। तो चेरी का कोण कितना हुआ, चेरी का कोण बराबर 360 डिग्री माइनस संतरा का कितना था 140 डिग्री प्लस सेब का 90 डिग्री प्लस केला का 70 डिग्री। ठीक है, यानी कि 360 माइनस 300 यानी कि 60 डिग्री आंसर है। इसके रिलेटेड अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न नंबर 3, यदि 45 बच्चों ने सेब चुना तो कितने बच्चे ने संतरा चुना। यानी ये क्वेश्चन कह रहा है कि 45 बच्चों ने सेब चुना, तो सेब कितने बच्चों ने चुना? 45 बच्चे। सेब का कोण कितना है? 90 डिग्री, मतलब 45 बच्चे बराबर 90 डिग्री। तो एक बच्चे का कितना कोण मिलता है? एक बच्चे बराबर 90 डिग्री डिवाइड बाय 45, यानी कि 2 डिग्री। तो एक बच्चे का कितना है? 2 डिग्री के बराबर एक बच्चा है, ठीक है। तो क्या पूछ रहा है, तो कितने बच्चों ने संतरा चुना? तो संतरा कितना है? 140। संतरा इक्वल टू 140 डिग्री, ठीक है। तो 140 बच्चे कितने हैं? एक बच्चा 2 डिग्री लाता है, तो 140 डिवाइड बाय 2 डिग्री, यानी कि बच्चे जिन्होंने संतरा चुना, संतरा चुने, बच्चे संतरा चुने, यानी कि 70, क्योंकि टू वन जा टू सेवेंटी जा, 70 बच्चों ने संतरा चुना। ऐसे क्वेश्चन में आप क्या करिए, सबसे पहले कि कितने बच्चों ने सेब चुना, उसका कितना डिग्री था, तो एक बच्चे के लिए कितना डिग्री बन रहा है, एक बच्चे के लिए 2 डिग्री बन रहा था, संतरा के लिए 140 डिग्री कोण था, बच्चे कितने होंगे, तो <laughs> 2 से डिग्री से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि एक बच्चा 2 डिग्री लेके आता, 2 डिग्री का था, 2 डिग्री से कट गया, तो बच्चे संतरा चुनने वाले कितने थे? 70। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नंबर 4 कह रहा है यदि 35 बच्चों ने सर्वाधिक केला चुना तो समूह में कुल कितने बच्चे थे? मतलब अब यहाँ पे पूछ रहा है समूह के बारे में, टोटल बच्चे कितने थे। तो 35 बच्चों ने केला चुना, तो केले का कोण कितना था? 70 डिग्री, ठीक है। तो 35 बच्चे बराबर 70 डिग्री, तो एक बच्चे के लिए कितना कोण बनता है? 70 डिग्री डिवाइड बाय 35, यानी कि 2 डिग्री, जो अभी पहले भी निकाले थे, एक बच्चे के लिए 2 डिग्री। और टोटल कितने बच्चे इसमें थे, तो क्या करेंगे, टोटल बच्चे समूह में, यानी कि 360 डिग्री होता है टोटल सर्किल का, एक पूरे सर्किल का कोण 360 डिग्री होता है, डिवाइड बाय 2 डिग्री, यानी कि 180 बच्चे। तो टोटल कितने बच्चे थे समूह में? 180 बच्चे समूह में थे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, आते हैं प्रश्न नंबर 5 क्या कह रहा है, ये एक पुस्तकालय में 23,445 पुस्तकें हैं, ठीक है, मतलब 23,445 पुस्तक हैं एक लाइब्रेरी में। गैर कथा साहित्य पुस्तकों का अनुपात टू इस टू सेवन है, मतलब कि गैर कथा साहित्य पुस्तकों का अनुपात टू इस टू सेवन है, मतलब 2 है गैर और सात हैं साहित्य पुस्तक। तो कथा साहित्य पुस्तकों की संख्या क्या है? तो कथा साहित्य पुस्तकों की संख्या पता करने के लिए हम लोग के पास पहले करेंगे टोटल बुक्स कितनी है, यानी कि तेईस हजार चार सौ पैंतालीस बुक्स हैं। ठीक है, लाइब्रेरी में इतनी बुक्स थी। और हमसे कथा साहित्य पुस्तकों का हिसाब पूछ रहा है, तो टोटल नंबर कितने हैं, टू इस टू सेवन, मतलब टू प्लस सेवन, टोटल हिस्से कितने हुए नाइन। ठीक है, टोटल हिस्से नाइन हुए। और हमसे कथा साहित्य पूछ रहा है, तो कथा साहित्य पुस्तकें बराबर, मतलब कि टोटल कितनी पुस्तकें हैं तेईस हजार चार सौ पैंतालीस, और गुणे टोटल कथा साहित्य का कितना नंबर है सात, सात, और टोटल हिस्से थे नौ, सात बटा नौ। ठीक है, जब इसको हम लोग काटेंगे टोटल बुक्स आई अट्ठारह हजार तीन सौ पच्चीस पुस्तकें।
तो आए।